हिंद-प्रशांत क्षेत्र में जुटी चार देशों की नौसेनाएं, ये चीन को संदेश। नई दिल््लीः ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में मालाबार एक्सरसाइज 2023 शुरू हो गई है। ये इंडो-पैसिफिक रीजन के चार अहम देशों की नेवी के बीच हो रही है। इसमें भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान के वॉरशिप हिस्सा ले रहे हैं। शुक्रवार से शुरू हुई यह एक्सरसाइज 21 अगस्त तक चलेगी। इंडो-पैसिफिक में भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया के कॉमन इंटरेस्ट हैं। ये चारों देश फ्री और ओपन इंडो-पैसिफिक क्षेत्र की है। पहली बार मालाबार एक्सरसाइज इंडो-पैसिफिक रीजन में हो रही है। स्वदेशी वॉरशिप से शक्ति प्रदर्शन इंडियन नेवी वकालत करते रहे हैं। वहीं चीन इस क्षेत्र पहली बार में अपना प्रभाव बढ़ाने की कोशिश कर रहा इंडो-पैसिफिक है। कई बार आक्रामक रुख भी दिखा रहा रीजन में हो रही है मालाबार एक्सरसाइज के प्रवक्ता कमांडर विवेक मधवाल ने कहा कि मालाबार एक्सरसाइज पहली बार ऑस्ट्रेलिया की नेवी होस्ट कर रही है। इस एक्सरसाइज में इंडियन नेवी के दो फ्रंटलाइन वॉरशिप इन सहयाद्री और इंस कोलकाता हिस्सा ले रहे हैं। ये दोनों ही स्वदेशी वॉरशिप हैं। US navy, Japan maritime self defence force और रॉयल ऑस्ट्रेलियन नेवी के वॉरशिप के साथ इंडियन नेवी के शिप एक्सरसाइज में शामिल हो रहे हैं। दो फेज में हो रही एक्सरसाइज है। यह एक्सरसाइज दो फेज में हो रही है। इसमें पहला हार्बर फेज होगा। सी फेज में कई हाई इंटेंसिटी एक्सरसाइज होंगी, प्रैक्टिस करेगी, और दूसरा सी सी फेज। पहले फेज में चारों देशों के नेवी के लोग एक दूसरे के वॉरशिप में जाएंगे और एक दूसरे की प्रोफेशनल प्रैक्टिस से सीखेंगे। इसमें एंटी सरफेस, एंटी एयर और एंटी सबमरीन एक्सरसाइज होगी, यानी कैसे दुश्मन के सतह में मौजूद टारगेट को नष्ट करना है और इसी तरह हवा में मौजूद दुश्मन के टारगेट को निशाना बनाने की चीन को देंगे बड़ा संदेश। भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएस की नेवी मिलकर एक दूसरे शिप में कैसे लैंड करना है ये भी देखेंगे। एक दूसरे के साथ टीम में काम कर देखेंगे कि जरूरत पड़ने पर ये चारों नेवी मिलकर कैसे किसी ऑपरेशन को अंजाम दे सकते हैं। ये चीन के लिए एक बड़ा संदेश है। उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुई थी मालाबार एक्सरसाइज। मालाबार एक्सरसाइज उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुई थी, तब ये भारत और रस के बीच द्विपक्षीय एक्सरसाइज थी। ब इसमें इंडो पैसिफिक रीजन की चार प्रमुख नेवी शामिल हैं। चीन की समंदर में बढ़ती दादागिरी की कोशिश और फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के बेजा इस्तेमाल पर रोक लगाने के लिए क्वाड का गठन कर अमेरिका, भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया एक साथ आए। पहले भारत, अमेरिका और जापान मिलकर मालाबार एक्सरसाइज करते थे। 2020 में ऑस्ट्रेलिया इसका हिस्सा बना।